प्रेंज देखे आज हम आपके लिए बहुत प्यारा और उनिक डिजाइन लेकर आए हैं इससे आप डिजाइन भी डाल सकते हैं अगर आप बार्डर बनाना चाहें तो बार्डर भी बना सकते हैं कार्डिगन वगरा में यह डिजाइन डाल सकते हैं तो फ्रेंज देखे यह आप दोनों तरीके से इस डिजाइन को यूज कर सकते हैं ब डाल सकते हैं और च्रटे छोटे बहुत ही त्याराइ ब्यूटी स्वेट pregunta बनकर में अंड्ना ना है रिए दो सेलायों का prag day aja और बहुत ही जल्दी बनकर ईजली करभना कि यह तो इसकी आप चैनल सुची आप उसकी में डाल सकती है यानि 16 फंदे हैं और यह फोर के मल्टिपल यह डिजाइन बन कर तयार होगा दो-दो इस्टिचेस हमने जो हैं साइड के लिए हुए हैं और टूरो में यह कम्प्लीट होगा तो चलिए रेखी हमारा यह फर्स्ट रो है फर्स्ट रो को फ्रेंट्स क्या करना है फर्ले फंदे को हम स्लिप कर लेंगे और एक फंदा हम सीधा बुनाई करेंगे इसके बाद उनके धागे को आगे लाएंगे और देखिए उल्टा बुनाई करेंगे यह सभी फंदो को हम उल्टा बुन लेते हैं फर्स्ट रो आपको ऐसे पूरे फंदे आप जो है उल्टा बुन करके तयार कर लेते हैं और फिर देखे यह साइट के दो फंदे हैं इन्हें हम सीधा बुन देते हैं यह हमारा फ्रेंड्स फर्स्ट रो कम्प्लीट हो गया अब सेकेंड रो यह रॉंग साइट से डिजाइन इसमें बनेगा तो चलिए देखिए हम रॉंग साइट से डिजाइन बनाते हैं तो हमारे जो दो फंदे side के थे वो दो फंदे हम side के उल्टे बुनाई करेंगे अब देखे मैं क्या करना 1,2,3 3 पंदों का एक करेंगे 1,2 1,2,3 यो 3 फंदों का हम एक करेंगे और फिर उनके धागे को back side ले जाएंगे अब इस एक फंदे में हम तीन फंदे बनाएंगे एक उनके धागे को अपने शाइड किया फिर दुबारा हम ऐसे बुनाई किया तो एक से तीन फंदे देखिए इन दो फंदे हमारे साइड के हैं जो तीन फंदा का हमने एक किया है और हमने एक फंदे से ये तीन बनाए, एक, दो, तीन, फिर इसी तरह पैटरन को रिपीट करना है, उनके धागे को फ्रंट साइड लाएंगे, एक, दो, तीन, तीन फंदो का एक करेंगे, उनके धागे को बैक साइड ले जाएंगे, एक फंदे से हमें तीन फंदे बनाने हैं देखे, एक उनके धागे को आगे लाएंगे और फिर दुबारा बुनाई कर देंगे, तो हमारा जो है, एक, दो, ती, फिर उनके धागे को आगे लाएंगे और तीन फंदों का एक करेंगे, तो देखे फ्रेंज, हमने तीन फंदों का एक किया, अब एक फंदे में फिर हम ती तो देखिए हमें क्या करना है फर्ष्ट फंदे को श्लिप करेंगे और इस फंदे को हम बुनाई कर लेंगे उनके धागे को आगे लाएंगे और देखिए ये सभी फंदों को हम उल्टा बुनाई कर लेंगे ये हमारा थर्ड रो है और इसे हम ये उल्टा बुन देते हैं देखिये हमारा फारड रो है, फोर्थ रो में कुछ चेंजेस हैं फ्रेंट, तो देखिये, यह हमारा दो फंदे साइड के हैं, तो इन्हें हम सीधा बुन लेते हैं, थार्ड रो कंप्लीट हो गया, अब हम फोर्थ रो में आते हैं, देखते हमें क्या करना है, दो फंदे हमारे हैं, एक फंदा हमने श्लिक किया, एक फंदा बुनाई ते दो फंदे हमारे साइड गया, तो उस बार हमने तीन फंदा का एक किया था, उस पर हम एक फंदा से तीन क पिर दिवारा बिनाओ जरेंगे और फिर देखे उनके धागे को आगे साइड लाएंगे आजो हमने तीन फंदे एक फंदे किया था अब उस तीन फंदों को हम एक कर दोगे ऑदनाओं पिर इसी तरह जो हमारा यह फंदा है इसमें हम देखे एक धागे को आगे लाएंगे इसे दिबारा प्रादा एक फंदे तीन फंदे इधर पिर उनके धागे को आगे लाएंगे फिर तीन फंदो का एक करेंगे एक फंदा बुनाई किया फिर उनके धागे को आगे किया दुबारा बुनाई किया फिर उनके धागे को फ्रंट साइड लाएंगे और तीन फंदो का हम एक करेंगे और फिर यह दो साइड के फंदे ना है कि जैसे कि हमने जो हमने तीन फंदो का एक क्या नेश्ट में आएंगे तो ऐसे ही हमें करना है तो हमारा यह देखिए डिजाइन ऐसे छोटे-छोटे बुटियों में बन कर आएगा तो आप वन से लेके फोर तक इसे डिजाइन को रि इतना खुबशूरत यह दिजाइन बन कर आएगा देखिए इस डिजाइन को आप बनाएए बहुत ही खुबशूरत डिजाइन है छोटे-छोटे बुटियों में बन कर आता है देखिए इसे बाडर के रूप में भी आप यूज़ कर सकते हैं स्वेटर में अगर डिजाइन डालना चाहें तो इसे फ्रेंस आप डाल सकते हैं देखिए यह राइट साइड है और यह राइट साइड है यह राइट साइड है तो इसे आप बनाएए आपको बहुत ही खुबशूरत डिजाइन है फ्रेंस अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो यह डिजाइन इसी लगी हो मेरा बताने का तरीका अच्छा लगा हो तो प्लीज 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 मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा अभी तक आपने मेरे चैनल को सस्क्राइब न किया हो तो सस्क्राइब कर लिजेगा फ्रेंट बगल में बेल आइकन की घंटे उसे प्रेस जरूर झाल झाल